जब इस्तिती गर्विस्तिती हो, उस समय सिर्फ देवियों को रामान का पाठ करना चाहिए, लड़ना नहीं चाहिए, सांत रहना चाहिए, जूट नहीं बोलना चाहिए, अगर आप ऐसा कर सकेंगे, मैं यकीन के साथ कहता हूँ, आने वाली पीडी आपकी बड़ी ही सुन्द होगी, हितकारी होगी, और आने वाली पीडी मेरे ठाकुर की पूझा करने वाली होगी, मेरे गोविंद की पूझा करने वाली होगी, बहुत से लोग कहते हैं, माराज हम अपने धर्म के लिए क्या करके जाएं, एक यी प्रात्ना है, कौन कौन कुछ करना चाहता है धर्म के चाहते हैं, चाहते हो, पक्का, आने वाली पीडी को भगवान का भक्त बना जाओ, इतना उपकार कर दो, आपके और मेरे जाने के बाद इस दुनिया में से, मेरे घर में भगवान की पूजा चालू रहे, चलती रहे, होती रहे, सिर्फ इतना ही उपकार आपका, आपके धर्म के उपर बहुत बड़ा होगा, इतना सा काम कर दो, आपके बच्चे, आपकी पीडी, नेक्स्ट पीडी, निूज़ जंड्रेशन, गौड पर यकीन फेद करने वाली हो, उनकी पूजा करने वाली हो, यह आपके आज सबसे बड़ा उपकार हमारे भारत पे होगा, सनात धर्म पे होगा कितना बड़ा काम कौन कौन करेगा कोशिस करोगे हम लोग कोशिस कर सकते है आगे उसके भी करम उसके साथ देंगे रादे रादे बोलना पड़ेगा आंत्मदेव ने कोशिस की अपनी पत्नी को फल दिया लेकिन कुछ संग बहुत बुरी चीज है फिर से सुन ले ब्यक्ती गलत संग में पढ़कर अपना सर्वनास करता है आत्मदेव ने फल लिया उनकी पतनी धुंदली ने वो फल खाया नहीं अपीतू वो फल गाय को खिला दिया यह प्रशंग आपको पता है कही बार सुनाया है लेकिन नई लोग बैठे हैं यहां पर जो कथा पहली बार सुन रहे हैं उनको सुना रहा हूं उनकी बहन ने गलत संगत देती गलत बिचार देती यह फल का पता नहीं बाबा जी ने क्या मिलाया है यह फल तू मत खा ये फल गाय को खिला दे मैं भी गर्व से हूँ जो संतान होगी मैं तुझे दे दूँगी और वो बात मान ली धुंदली ने ये बात धुंदली ने मान ली फल खिला दिया गाय को और उसके जो संतान होई वो खुद ने पाली उसका नाम रख दिया धुन्दकारी क्या नाम रखा और हमारे ब्रेज में कावत है पूत के पाम बचपन से बड़ा खतरनाक था धुन्दकारी जो बच्चे ज़्यादा फाइट वाइट करे न तो मापाप को उम्मी छोड़ देनी चाहिए बच्चों से के बड़ापे ममाई सेवा करेगा जो अभी से भाइट कर रहा है वो आगे जाके राइट नहीं करेगा याद रखो और इसलिए बच्चों को आज कल के बच्चों को अपने माबाप का संग अच्छा नहीं लगता है अपी तु फ्रेंड्स का संग अच्छा लगता है इमांदारे से जवाब दो माबाप का संग अच्छा लगता है कि फ्रेंड्स का जिने बाहरी दुनिया अच्छी लगने लगे वो भीतरी दुनिया में कभी संतुष्ट नहीं हो सकते हर एक जगे पर यह सब्दी माइने रखता है बाहरी दुनिया में जो मगन है वो भीतरी दुनिया से गायव है चाहे वो संसकार की हो चाहे वो परंपराओं की हो चाहे वो किसी और छेत्र में भी आप ले जाईए उसे जो आपका मन करें इरादे रादे बोलना पड़ेगा दुन्दगारी खेलने जाता है अपने संके बच्चों को एक तिन तो उसने एक बच्चे का कंठ दवाया और कुए में गोविंदा नमो नमा उसका कंठ दवा कर उसे कुए में बिदा कर दिया बोलना ही पड़ेगा जोड से